Hello what's up guys, etf Guruji channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आज की इस video में हम जानने वाले हैं common mistakes of ETF trader. हाँ guys, common mistakes of beginner ETF trader, ये गलती कभी ना करें, बहुत पछताओगे, मार्केट भिखारी बना देगी। हाँ गाइस बिल्कुल, आज की इस video में हम जो कुछ मिस्टेक्स के बारे में बात करेंगे, जो कॉमन मिस्टेक्स एक Beginner etf Trader करता है, जो कि उसको बिल्कुल नहीं करना चाहिए। अगर आप इन सब अगर आप इन मिस्टेक्स में से किसी एक मिस्टेक्स को भी कर रहे हो तो आपको काफ़ी ज़्यादा लॉस होने वाला है गाइस, एंड आपको जो बहुत ही अब बहुत ज़्यादा पछतावा होने वाला है। तो गाइस आज की इस video में हम काफ़ी सारी मिस्टेक्स के बारे में आपको डिटेल्स में बताएंगे। अगर आप एक एक्सपीरियंस ट्रेडर हो तो आपने जो आपका पास टाइम गुजरा है, आपने पहले कभी ना कभी इन मिस्टेक्स में से कोई ना कोई मिस्टेक जरूर करी होगी। एंड गाइस अगर आप न्यू ट्रेडर हो एंड गाइस आपको इनमें से कोई भी मिस्टेक कर रहे हो तो आप इस video को पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहना। गाइस आज की इस video में इन सारी मिस्टेक्स के बारे में बात करेंगे, जो मिस्टेक्स आपको कभी नहीं करनी चाहिए, एक परसेंट तक नहीं करनी चाहिए गाइस। एंड बस आपसे मैं एक ही रिक्वेस्ट करूंगा गाइस, जो भी चैनल के रियल सब्सक्राइबर्स है ना, बस आपसे इस video के लिए रिक्वेस्ट करूंगा, इस video को पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहना गाइस, क्योंकि ये वो वाले पॉइंट है, आपको इन चीज़ों के बारे में जानना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है एंड बिल्कुल कंपलसरी है गाइस। तो जल्दी से video को लाइक कर दो गाइस, एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो। एंड गाइस Telegram channel को अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लो, यहाँ पर हम Etf से रिलेटेड बातचीत करते रहते हैं। तो चलिए गाइस बढ़ते हैं मेन टॉपिक की ओर एंड जानते हैं डिटेल्स में common mistakes of beginner etf trader. Guys मैंने यहाँ पर सारी चीज़ अपने जो है एक्सेल सीट में नोट डाउन करके रखी हुई है। तो Mistake in etf trading यहाँ पर सबसे पहले नंबर पे तो गाइस चलते हैं एंड सारी Etf जो भी है मिस्टेक्स को हम यहाँ पर जानते हैं। गाइस पूरी सारी की सारी चीज़ों को जान के तभी video को स्किप करना गाइस। एंड सबसे पहले नंबर पर जो मिस्टेक निकल के आती है buy ETF on high level. अगर जब भी मार्केट जो है जो चलती रहती है बुल मार्केट में, तो आपके जो बिगिनर ट्रेडर होते हैं उनको लगता है कि ये Etf ना यहाँ से नीचे तो कभी जा ही नहीं सकता, और वो देखते हैं कि ये कल दो परसेंट बढ़ा था, आज फिर से एक परसेंट बढ़ गया, आज फिर से दो परसेंट बढ़ गया, तो उस Etf को बिल्कुल उसके हाई लेवल पे यानी उसको टॉप पे बाई कर लेते हैं। तो गाइस ये बिल्कुल सबसे फर्स्ट नंबर की कॉमन मिस्टेक है, ये आपको कभी नहीं करना चाहिए गाइस, क्योंकि जब Etf में वहाँ से गिरावट स्टार्ट होती है तो फिर आ, आगे मतलब आपको पता ही है क्या सीन होता है। तो आपको कभी भी किसी भी Etf को उसके टॉप पे यानी उसके हाई पे कभी भी बाइंग नहीं करनी चाहिए। तो चलिए गाइस सेकंड नंबर की मिस्टेक्स में बात करते हैं, invest your money in one time. अगर बहुत सारे जो लोग आते हैं जो नई नई स्टार्टिंग में जो ट्रेडिंग करने के लिए आते हैं etf swing trading में, तो मान के चलो उनके पास बीस हज़ार रुपये का कैपिटल होता है, किसी के पास पचास हज़ार का कैपिटल होता है, तो मान को उनको ना कोई Etf मिल जाता है। मान के चलो उन्होंने कोई Etf देख लिया, अब फिर क्या करते हैं ना, मान एक देख लिया या दो देख लिया, चार देख लिए, वो एक दिन अपना Zerodha account ओपन करेंगे एंड सिंपल से क्या करेंगे ना, उनको जैसे चार पाँच Etf लिए और पूरा अपना जो भी कैपिटल था सारा इन्वेस्ट कर दिया। लेकिन दूसरे दिन जब वो Etf माइनस में जाने लगते हैं तो फिर उनको पास ना कोई पैसा ही नहीं होता एवरेजिंग के लिए, नया उन्होंने आगे की सोच ही नहीं रखी रहती है, उनको बस ये लगता है कि यहाँ से जो प्लस में चले जाएंगे प्रॉफिट बुक कर लेंगे। तो ये मिस्टेक्स आपको कभी नहीं करनी है गाइस, अपना पैसा जो कभी भी एक ही बार में इन्वेस्ट नहीं करना है, आपको हमेशा अपना थोड़ा थोड़ा पैसा करके लगाना चाहिए एंड उसी तरीके से आपको पैसा आपको इन्वेस्ट करना है, एक ही बार में कैसा कभी कभी भी पैसा नहीं लगाना है गाइस।
एंड थर्ड नंबर मिस्टेक जो निकल के आती है guys, buy single ETF with full capital. हाँ गाइस, काफ़ी सारे लोग जैसे मान के चलो आ, जैसे उनको मिल गया कि अभी ना कि स्मॉल कैप का Etf ना बहुत ज़्यादा डाउन में पड़ा हुआ है, आई टी का Etf ना बहुत ज़्यादा डाउन में पड़ा हुआ है, वो क्या करेंगे, उनका एक लाख का कैपिटल, एक लाख कैपिटल एक Etf में लगा दिया, बात खत्म। फिर क्या सोचेंगे, अरे यहाँ से ऊपर जाएगा, यहाँ से निकाल के दूसरे में लगा देंगे तुरंत। लेकिन फुल कैपिटल को कभी भी एक Etf में नहीं लगाना चाहिए गाइस, क्योंकि कई सारे Etf ऐसे भी होते हैं जिनमें कंडीशन जो है ये सेक्टोरल Etf में उनके सीन ऐसा हो जाता है कि Etf जो एक महीने दो महीने तक नहीं चल पाते हैं, तो आपको वहाँ पर होल्डिंग करना दो महीने तीन महीने के लिए ऐसा ना आपको कभी जो आप इतना टाइम होल्ड का पेशेंस नहीं हो पाता है जो बिगिनर लोग होते हैं, तो कभी भी अपना पैसा एक ही Etf में मत डालो गाइस, कभी भी अपना फुल कैपिटल एक Etf में बिल्कुल मत डाल देना, क्योंकि गाइस मैंने ऐसे Etfs को भी फील किया है, वहाँ पर चार चार परसेंटेज का प्रॉफिट टारगेट के लिए हमने दो दो तीन तीन महीने का वेट किया है। तो आपको इन चीज़ों को बिल्कुल ध्यान में रखना है, कभी भी एक सिंगल Etf में अपने फुल कैपिटल को इन्वेस्ट नहीं करना है guys. And not follow a swing trading strategy. बहुत सारे बिगिनर ट्रेडर आते हैं तो वो ना किसी भी स्ट्रेटजी को फॉलो नहीं कर रहे होते हैं, तो उनको ना ही पता रहता है कि अपने कैपिटल के कितने पार्ट्स करने हैं, कितने पार्ट्स में डिवाइड करके अपने कैपिटल को यूज़ करना है गाइस। तो आपको अपनी एक स्ट्रेटजी को फॉलो करना बिल्कुल ज़रूरी है। इस पर डिटेल वीडियो मैंने अभी डाली थी, उस वीडियो को आपको आप लोगों का काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट मिला, तो आप इस वाली वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देख लेना गाइस, मस्ट है। इसमें काफ़ी सारी चीज़ों को बताया, अगर आप किसी एक स्विंग ट्रेडिंग स्ट्रेटजी को etf trading में फॉलो नहीं करते हो तो आपको कितना ज़्यादा नुकसान हो सकता है, तो आप ये वाली वीडियो जरूर से जरूर देखना गाइस। तो आपको एक स्विंग ट्रेडिंग स्ट्रेटजी को अच्छी तरीके से फॉलो जरूर करना है, क्योंकि तभी आप अपने अच्छे तरीके से पैसों को इन्वेस्ट कर पाओगे पार्ट्स वाइज अलग अलग Etfs में एंड अलग अलग टाइम फ्रेम पे हम अच्छे तरीके से हमने जो प्रॉफिट बुकिंग कर पाओगे। तो चलेगा यहाँ पर नेक्स्ट मिस्टेक की ओर बढ़ते हैं। तो पांचवें नंबर पे आती है change your strategy again and again. तो जो लोग स्ट्रेटजी का भी यूज़ कर रहे होते हैं उनमें एक कॉमन मिस्टेक ये देखी जाती है, मैंने 90% लोगों में ये वाली मिस्टेक जरूर से जरूर देखी है कि मान के चलो उन्होंने एक आरएसआई वाली स्ट्रेटजी कोई फॉलो कर रहा है, ठीक है, या फिर वो मूविंग एवरेज की स्ट्रेटजी फॉलो कर रहा है। अब वो क्या करेंगे, एक महीने तक उन्होंने स्ट्रेटजी फॉलो करी, एक महीने डेढ़ महीने फॉलो करेंगे, फिर बोलेंगे यार इसमें प्रॉफिट ही नहीं बन रहा है, इसमें अब प्रॉफिट आ ही नहीं रहे हैं, जब से मैंने स्टार्ट करी है तब से प्रॉफिट ही नहीं आ रहा। तो फिर वो क्या करेंगे, दूसरी स्ट्रेटजी पर स्विच हो जाएंगे। फिर वहाँ पर स्विच होने के बाद फिर एक महीना फिर यूज़ करेंगे। अरे एक महीना तो बहुत कम टाइम की बात है, लोग 20-20 दिन 15-15 दिन में ये सोचने लग जाते हैं कि ये स्ट्रेटजी बिल्कुल ख़राब है, यहाँ से रिटर्न ही नहीं आ रहा। तो मैं भी अपने Telegram channel पर यूट्यूब चैनल पर सभी लोगों को बोलता रहता हूँ, जब भी आप किसी भी स्ट्रेटजी को फॉलो करो उसको छः महीने एक साल दो, तभी आपको वो अच्छा रिजल्ट दे पाएगी। हर महीने हर स्ट्रेटजी के लिए सेम प्रॉफिट देना कभी भी नहीं होता है। मार्केट में अप डाउन चीज़ें चलती रहती हैं, कभी आपको जीरो परसेंट रिटर्न मिलेंगे, कहीं महीने किसी महीने आपको दो परसेंट मिलेगा, किसी महीने चार मिलेगा, किसी महीने पाँच मिलेगा। तो चीज़ें एवरेज होकर निकलती हैं। तो हमेशा अपनी एक स्ट्रेटजी को फॉलो करो एंड बार बार अपनी स्ट्रेटजी को चेंज कभी मत करो गाइस। एंड चलते हैं six number strategy, six number point पे। तो यहाँ पर सिक्स नंबर की मिस्टेक निकल के आती है, change check your holding and position again and again. हाँ गाइस, जैसे मान के चलो आपने पांच Etf में इन्वेस्ट करके रखा हुआ है, आप डेली आप दिन में चार बार दस बार पंद्रह बार उनको बार बार चेक कर रहे हो कि मेरा ये वाला Etf इतना माइनस में चला गया, अरे ये वाला Etf मेरा इतना रेड हो गया, मुझे इतना लॉस हो रहा है यहाँ पे। एंड और ये वाली चीज़ कभी नहीं करनी चाहिए गाइस। अगर आपने कोई Etf अपनी स्ट्रेटजी के हिसाब से बेस पे खरीद लिया है तो उसको छोड़ो, बार बार होल्डिंग्स में जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप बाइंग कर रहे हो या सेलिंग कर रहे हो तो एक बार दो बार दिन में चेक कर लो, बस बात खत्म। एंड पोजीशन का मैंने बोला, यहाँ पर पोजीशन का भी मैंने ऐड किया गाइस। जैसे मान के चलो आपने दस बजे कोई Etf बाई कर लिया, फिर आप उसकी पोजीशन में बार बार जाके देखते हो, अरे Etf नीचे चला गया, मेरा यहाँ पर आज ही के दिन में सौ रुपये का नुकसान हो गया। तो वो चीज़ आपको चेक नहीं करनी है। अपना एक फिक्स टाइम रखो दिन का, उसी टाइम पर अपना Etf बाइंग बाइंग करो और उससे आपको कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। किसी दिन आपको प्रॉफिट दिखेगा, किसी दिन माइनस, तो ये चीज़ें चलती रहती हैं। तो कभी भी अपने होल्डिंग्स एंड पोजीशन को बार बार चेक करने की आदत बिल्कुल भूल जाओ। मैं खुद नहीं करता, मैं दिन में दो या चार बार चेक करता हूँ कि क्या कंडीशन अपनी होल्डिंग्स की। पोजीशन तो मैं कभी भी ओपन करके नहीं देखता guys. And guys seventh number पर जो मिस्टेक निकल के आती है, loss book when market down. तो गाइस जो Beginner etf Swing Trader होते हैं, गलती बहुत ही ज़्यादा लोगों में मैंने देखी गई है कि जैसे मान के चलो अभी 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 की मैं रिसेंटली बात बता देता हूँ, मार्केट जब डाउन गया तो लोगों ने अपना पैसा लगा रखा था, जैसे मार्केट डाउन में गया फिर उनको दिखा कि ये क्या हो गया, हमारा पैसा तो सारा माइनस में हो गया। और मैंने अपने आ, सभी लोगों को बोल रखा है अपने सब्सक्राइबर्स को कि लॉस बुक बिल्कुल नहीं करना है, यह बिल्कुल भी नहीं करना है। लेकिन गाइस जो बिगिनर ट्रेडर होते हैं उनके माइंड में ये चीज़ बनी रहती है कि मतलब आ, वो लॉस बुक कर लेते हैं। उनको जब भी माइनस में चीज़ें दिखती हैं एकदम से घबरा जाते हैं कि यहाँ से लॉस बुक कर लेते हैं, तो अब लॉस बुक कभी नहीं करना चाहिए। वो सोचते हैं कि यहाँ से निकाल के यहाँ पैसा लगा देते हैं, ऐसा करके उधर से भी लॉस हो जाता है और उधर भी। आपको देखो, अगर आप Share market की दुनिया में हो, मार्केट में हो, तो आपको पेशेंस यहाँ पर रखना पड़ेगा। अपना एवरेजिंग पे फोकस करो, न्यू बाइंग पे फोकस करो। लॉस आता है, चीज़ें अप डाउन नहीं होगी तो मार्केट चलेगी कैसे? सेम सेम वे में कभी भी मार्केट नहीं चलती है गाइस। तो कभी भी Etf में लॉस बुक करने की कोई ज़रूरत नहीं है, पेशेंस रखो। एंड चलेगा एट नंबर पर मिस्टेक जो निकल के आती है, use MTF without experience. हाँ गाइस, ये वाली मिस्टेक्स बिल्कुल एकदम से परफेक्ट है, क्योंकि मेरे पास भी बहुत सारे कमेंट्स आते रहते हैं लोगों के कि सर एमटीएफ से बाइंग करनी है मुझे, एमटीएफ से बाइंग करो। एमटीएफ के बारे में मैंने स्पेशल video बना रखी है, आप ये वाली video देख सकते हो। इसमें डिटेल में मैंने सारे लॉसेस के, सारे जो प्रोस एंड कॉन्स के बारे में बताया, एमटीएफ कितना ज़्यादा नुकसानदेह है और जो कि ये विदाउट एक्सपीरियंस के लोग करने बैठ जाते हैं। इसमें क्या रहता है, उनको दस हज़ार रुपये लगाने हैं, एक लाख की बाइंग कर लेते हैं, जैसे ही मार्केट पाँच छः परसेंट डाउन जाएगा आपकी पोजीशन कट दी कट कर दी जाएगी, सारा पैसा आपका खत्म, बाय बाय। और ऐसी चीज़ें मत करो गाइस, अपने एक्सपीरियंस के साथ पे चीज़ें करो। अगर आप मार्केट में दो तीन साल स्पेंड कर लेते हो तभी जाके एमटीएफ नाम की चीज़ से हाथ लगाओ, उससे पहले कभी भी एमटीएफ में ट्रेड करने की ज़रूरत नहीं है। अपने कैश से ट्रेड करो, कैश में ट्रेड करो गाइस। कोई भी अगर आपको सजेस्ट करा ये वाली चीज़ें तो आपको वो नहीं करनी चाहिए। एमटीएफ को मैं कभी भी प्रमोट नहीं करता गाइस, अपने पैसों से, खुद के पैसों से कैसे कैश में ट्रेड करो, कैसे स्विंग ट्रेड करो। तो गाइस यहाँ पर आठ पॉइंट मैंने आपको बता दी जो कॉमन मिस्टेक्स हैं बिगिनर स्विंग ट्रेडर की। तो I hope आपको video काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा होगा। एंड गाइस अगर आप इनमें से किसी मिस्टेक्स को कर रहे हो तो बिल्कुल मत करो गाइस। एंड आपने पहले I hope आपने करी होंगी, कमेंट में मेरे को जरूर बताना गाइस। तो I hope आपको video अच्छा लगा तो video को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो गाइस। Telegram channel को ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लो। Thank you guys, मिलते हैं अगली video में।
This video is only for educational purpose only. No buy sell recommendation. I'm not a SEBI registered.